नमस्कार। रुचिरा भाग दो के अंतर्गत sankalpah siddhidayakah पाठ के शब्दार्थ इस प्रकार हैं। पहला शब्द है पतिरूपेण, जिसका अर्थ होता है पति के रूप में। पाठ में कहा गया है कि माता पार्वती भगवान शिव को पति के रूप में पाना चाहती थी। दूसरा शब्द एतदर्थम, इसका अर्थ है इसके लिए। अगला शब्द है अवांछत, जिसका अर्थ होता है चाहती थी। इसके बाद मातृ शब्द दिया गया है, जिसका अर्थ है माता से। माता पार्वती अपनी माँ मैनावती को अपने मन की बात बताती हैं और उनके सामने तपस्या करने की इच्छा प्रकट करती हैं। चिंताकुला का अर्थ है चिंता से परेशान। माता पार्वती की बात सुनकर उनकी माँ मैनावती चिंता से परेशान हो उठती हैं, ये सोचकर कि पार्वती का कोमल शरीर तपस्या की कठिनाइयों को कैसे सहन कर पाएगा। मनीषिता का अर्थ दिया गया है चाहा गया या इच्छित, अर्थात जिस चीज को पाने की अभिलाषा की गई हो। तादृशः अर्थात वैसा। इसके बाद दिया गया है अभिलाषः, इसका अर्थ होता है इच्छा। अगला शब्द तपसा, जिसका अर्थ होता है तपस्या से। माता पार्वती तपस्या से भगवान शिव को प्रसन्न करके उन्हें पति रूप में पाना चाहती थीं। प्राप्स्यामि का अर्थ है प्राप्त करूंगी। अगला शब्द है जीवन जमा अभिलाषा की संधि से बना हुआ जीवनाभिलाषः, अर्थात जीवन की चाह। सरल अर्थों में कहें तो जीने की इच्छा। अगले शब्द आकुलितम का अर्थ है परेशान। साकम का अर्थ होता है साथ। अगला शब्द निष्क्रामति दिया गया है, जिसका अर्थ है निकल जाती है या चली जाती है। पाठ में कहा गया है कि माता पार्वती अपनी सखी विजया के साथ गौरी शिखर पर्वत पर तपस्या के लिए निकल जाती हैं। मनसा अर्थात मन से, वचसा अर्थात वचन से और कर्मणा अर्थात कर्म से। माता पार्वती मन, वचन और कर्म से अपनी तपस्या को पूरा करती हैं। तपति स्म अर्थात तपस्या करती थी। शिलायाम अर्थात चट्टान पर और स्वपति स्म अर्थात सोती थी। पाठ में कहा गया है कि तपस्या काल में माता पार्वती चट्टान पर सोया करती थीं। तपः प्रभावात अर्थात तपस्या के प्रभाव से। एक दिन विजया माता पार्वती से कहती हैं कि तपस्या के प्रभाव से हिंसक जंगली जानवर भी आपके मित्र बन गए हैं।
अतपः का अर्थ है तपस्या की। अगला शब्द अगति ही दिया गया है, जिसका अर्थ है गतिहीनता, अर्थात जिसमें गति ना हो। आगे बढ़ते हैं संपादितवती, अर्थात संपन्न किया या पूरा किया। इसके बाद है प्रथिता, इसका अर्थ है प्रसिद्ध हो गई। माता पार्वती अपनी तपस्या से पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो गई थी। आतुर हृदय का अर्थ है हे व्याकुल हृदय वाली। इस शब्द का संबोधन माता पार्वती अपनी सखी विजया के लिए करती हैं। जब विजया बार बार माता पार्वती से पूछती हैं कि आपकी तपस्या भी पूरी हो चुकी है, आपने वेदों का अध्ययन भी कर लिया है, पूरे विश्व में तपस्या के कारण आप प्रसिद्ध हो चुकी हैं, परंतु फिर भी अभी तक आपकी तपस्या का फल क्यों नहीं मिला है? अभी तक भगवान शिव क्यों नहीं प्रकट हुए हैं? विजया की इस अधीरता को देखकर ही माता पार्वती उसे व्याकुल हृदय वाली कहती हैं। नेपथ्य का अर्थ है पर्दे के पीछे से। आश्रम वटुः अर्थात आश्रम का ब्रह्मचारी। भगवान शिव आश्रम के ब्रह्मचारी का रूप धारण करके वहां प्रवेश करते हैं। झटिति का अर्थ होता है जल्दी से। क्रियार्थम का अर्थ है तप के लिए, यानी कि तपस्या के लिए। पूजोपकरणम अर्थात पूजा की सामग्री। सुलभम का अर्थ है आसानी से प्राप्त, जो चीज़ बड़ी ही आसानी से प्राप्त हो जाए, जिसे प्राप्त करने के लिए संघर्ष न करना पड़े। धर्म साधनम अर्थात धर्म का साधन। अगला शब्द है तूष्णीम। तूष्णीम अर्थात चुप। आकुली भूय, इसका अर्थ है परेशान होकर। इसके बाद दिया गया है उपहसति, जिसका अर्थ होता है उपहास करता है। सरल अर्थों में कहें तो मजाक करता है। अगले शब्दार्थों की ओर बढ़ते हैं। श्मशाने, इसका अर्थ होता है श्मशान में, अर्थात कब्रिस्तान में। इसके बाद अंगरागः दिया गया है, जिसका अर्थ होता है अंगलेप। इस कथा में ब्रह्मचारी के रूप में आए हुए भगवान शिव अपना ही उपहास करते हुए माता पार्वती से कहते हैं कि हे पार्वती, तुम उस शिव के लिए तपस्या कर रही हो जो अपने शरीर पर अंगलेप के रूप में भस्म लगाता है। इसी संबंध में अगला शब्द है परिजनः, जिसका अर्थ है मित्रगण, और भूतगण का अर्थ है भूतों की टोली। अपने उपहास को आगे बढ़ाते हुए भगवान शिव, जो कि आश्रम के वटु के रूप में आए हुए हैं, वो कहते हैं कि हे पार्वती, क्या तुम्हें पता नहीं है कि जिस शिव के लिए तुम तपस्या कर रही हो उसके मित्रगण तो वास्तव में भूत प्रेत ही हैं।
वाचाल का अर्थ है बड़बोला, जो बहुत अधिक बोलता हो। इस शब्द का प्रयोग माता पार्वती आश्रम के उस ब्रह्मचारी के लिए करती हैं जो भगवान शिव का उपहास कर रहा है। परंतु माता पार्वती इस बात से अनजान हैं कि यह आश्रम का ब्रह्मचारी और कोई नहीं बल्कि स्वयं भगवान शिव ही हैं। यथार्थम का अर्थ है वास्तविक। इसके बाद दिया गया है पाप भाग, जिसका अर्थ है पाप का भागी अर्थात पापी। पृष्ठता का अर्थ है पीछे से और परित्यज्य का अर्थ है छोड़कर या त्याग कर। जब माता पार्वती क्रोधित होकर वहां से जाने लगती हैं तो भगवान शिव आश्रम के ब्रह्मचारी का वेश त्याग कर पीछे से माता पार्वती का हाथ पकड़ लेते हैं। कंपते अर्थात कांपती है और प्रीतः का अर्थ है प्रसन्न। संकल्पेन का अर्थ होता है संकल्प से या दृढ़ निश्चय से। अगले शब्द आद्य प्रभृति का अर्थ है आज से और क्रीत दासा का अर्थ होता है खरीदा हुआ नौकर या दास। भगवान शिव माता पार्वती से कहते हैं कि हे पार्वती, मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हूँ। तुम्हारी इस तपस्या ने तो मुझे अपना दास बना लिया है। इसके बाद विनतानना शब्द दिया गया है, जिसका अर्थ होता है नीचे की ओर मुंह की हुई और विहसती का अर्थ है मुस्कुराती है। भगवान शिव की बात सुनकर माता पार्वती अपना मुख नीचे की ओर करके मुस्कुराने लगती हैं। इस पाठ से संबंधित विस्तृत अनुवाद, अभ्यास और इसके बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि Multiple choice questions की वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।